Welcome back viewers, V P N के प्रैक्टिकल के साथ मैं मोहम्मद हादिस। आज इस वीडियो में हमने करना यह है कि वीपीएन के थ्रू domain ज्वाइन कराना है। तो उससे पहले जो लास्ट वीडियो तक हमने तमाम स्टेप्स करे थे वही तमाम स्टेप्स है गाइस, देख सकते हैं। DC की आईपी टेन डॉट टेन है। active directory के अंदर हमने एक मोहसिन का यूजर और एक ग्रुप IT के नाम से बनाया हुआ है। इसको जरा जायजा लेते हैं, मजीद वीपीएन सर्वर का जायजा लेते हुए हम वीपीएन के domain ज्वाइन कराते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जो यूजर्स है, एक IT का ग्रुप एग्जिस्ट है, बना हुआ है, और एक मोहसिन है। अगर IT group को हम प्रॉपर्टीज लें तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि मोहसिन इसका यूजर है, यानी DC से तो हमारे काम प्रॉपर है। जबकि वीपीएन सर्वर पर हम आए और यहाँ से सबसे पहले इसकी आईपी चेक करें, चेंज अडाप्टर सेटिंग्स, तो देखें दो नेटवर्क्स हैं, एक प्राइवेट और एक पब्लिक। पब्लिक इंटरफेस की आईपी जो हमने रखी है वो इस वक्त इलेवन डॉट फिफ्टी है, जबकि प्राइवेट नेटवर्क तो हमारा domain का हिस्सा है टेन डॉट इलेवन और इसका DNS टेन डॉट टेन है। ये जो सर्वर है, ये सर्वर ने domain को ज्वाइन कराया हुआ है एज यूजुअल, जो लास्ट वीडियो तक हमने पढ़ा। और अगर इसकी टूल्स पे मैं आऊँ और आने के बाद हम यहाँ से एनपीएस यानी नेटवर्क पॉलिसी सर्वर चेक करें तो यहाँ से हमने इसे इजाज़त दी हुई है कि DC से IT वाला ग्रुप जो है वो यहाँ ऐड करा दें। पॉलिसीज पे आते हैं गाइस, यहाँ से नेटवर्क पॉलिसी पे आने के बाद जो कनेक्शन है राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे आते हैं और जो कंडीशंस हैं यहाँ से आप देख सकते हैं कि यूजर ग्रुप में हादिस वाले domain के अंदर जो IT का ग्रुप था वो यहाँ पर ऐड है। अगर इसको कैंसिल करते हैं, इसको भी कैंसिल करते हैं, यहाँ तक तो बातें ठीक हो गई गाइज। लेकिन अगर अब हम क्लाइंट कंप्यूटर पर आएँ और आने के बाद यहाँ से मैं open network and sharing center पर क्लिक करके यहाँ से इसकी आईपी देखूं, क्योंकि ये जो है वो एक पब्लिक इंटरफेस है और समझ लें क्लाइंट कंप्यूटर भी हमने पब्लिक इंटरफेस से कनेक्ट करा हुआ है, तो इसकी जो आईपी होगी, अगर यहाँ से आके हम स्टेटस पे आके डिटेल्स पे क्लिक करें गाइस, तो ये भी एक पब्लिक आईपी है, यानी इंटरनेट से कनेक्टेड है। इलेवन डॉट फिफ्टी वन हमने आईपी रखी फर्ज करें। अच्छा, DNS में देखें यहाँ पर कुछ भी नहीं है। मैं चाहता क्या हूं कि ये क्लाइंट कंप्यूटर पहले वीपीएन के पास जाए और वीपीएन से बाद जब ये वीपीएन सर्वर स्टैब्लिश कर ले, जब ये कनेक्शन कायम हो जाए, उसके बाद ये वीपीएन से होता हुआ DC तक जाए। तो मैं ये क्या चाहता हूं कि इसे हमने domain ज्वाइन कराना है वीपीएन के थ्रू। तो वीपीएन के थ्रू domain कैसे ज्वाइन कराएंगे हम, इसका बहुत अच्छा और आसान सा मेथड है गाइस। इस पर अक्सर स्टूडेंट्स फंसते हैं, खासतौर पे कंपनीज के अंदर बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वीपीएन के थ्रू हम domain कैसे ज्वाइन करवा सकते हैं। तो स्टेप्स आपने खासा फॉलो करने, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। तो सबसे पहले हमने करना क्या है, set up a new connection. हमने यहाँ क्लिक किया, वीपीएन पे डायल अप कर हमने कहा जो कनेक्शन है वो वीपीएन वाला है, हमने नेक्स्ट किया, use my internet connection, I will set up internet connection later. यहाँ पर हमने वो पब्लिक आईपी देनी है जिससे कनेक्ट होना है, यानी हमारे वीपीएन सर्वर का पब्लिक इंटरफेस जो कि eleven dot zero dot zero dot fifty है। यहाँ वीपीएन कनेक्शन यानी डेस्टिनेशन है, मैंने कहा हमें पहुंचना है हादिस डॉट लोकल तक। अच्छा, अब की दफ़ा हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर allow other people to use this connection, ये आपने एक चेक लगाना है और नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपसे यूजर पूछा जाता है, मैंने कहा हम इसे यूजर देंगे मोहसिन, जिसका password W I N two thousand eight है, ठीक है। domain चाहे तो ऑप्शनल है, लिखना चाहे तो वैसे कोई ज़रूरी नहीं, हम जस्ट अभी क्रिएट करते हैं।
क्लोज करते गाइस, चेंज एडाप्टर सेटिंग्स पे आते हैं। आपको पता होगा हमेशा की तरह जब भी हम कभी domain ज्वाइन कराते हैं तो domain यानी DC का DNS हमें टाइप करना पड़ता है। तो DNS हम इसमें वीपीएन के कनेक्शन में देंगे जो हमने वर्चुअल कनेक्शन यहाँ बनाया है। तो इस पर राइट क्लिक करके हम कहाँ पर आएंगे, प्रॉपर्टीज पर, और यहाँ से गाइस देखना है हम नेटवर्किंग पे आए और T C P I P version four जो इस कनेक्शन का आईपी वर्जन फोर है यहाँ प्रॉपर्टीज पे आते हैं और DNS यहाँ टाइप नहीं करना, हमने एडवांस पे क्लिक करना है। हमने एडवांस पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद कहां पर आते हैं हम DNS, और DNS पे हम ऐड करवा देते हैं। यहां से कौन सा DNS है, ten dot zero dot zero dot ten हमने ऐड करा। अच्छा, वो पूछेगा एक सफिक्स नेम होता है कि हमारे DC का नाम क्या है, तो इस DNS पे हादिस डॉट लोकल चल रहा है ना, तो नीचे जो आ रहा है DNS सफिक्स आ रहा है, यहाँ पर हमने क्लिक करना है, ये ख्याल रहे। और यहाँ पर हमने domain fully qualified domain name बताना है, हादिस डॉट लोकल। हमने ओके करा, यहाँ से इसे ओके करते हैं और इसे ओके कर दिया। तमाम सेटिंग्स हमारी कॉन्फ़िगरेशंस हो गई। अब इस पर हमने राइट क्लिक करके क्या करा, कनेक्ट करते हैं। मोहसिन यूजर आ गया, मैंने कहा पासवर्ड इसका है W I N two thousand eight और इसे आप कनेक्ट करें। देखिए कनेक्शन जब बरकरार हो गया तो हमारे पास यहाँ बता रहे हैं पीपीटीपी यानी point to point tunnel protocol configure है। अब अगर मैं कीबोर्ड से स्टार्ट और पाउज ब्रेक का बटन दबाऊं और यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि हमारा वर्क ग्रुप है, जबकि चेंज सेटिंग्स पे हमने क्लिक करा, करने के बाद यहाँ से कहाँ पर आते हैं चेंज, वही domain के जो स्टेप्स हैं हादिस डॉट लोकल, क्योंकि इस वक्त ये पब्लिक आईपी तो है, एक दूसरी जगह तो लगा हुआ है कंट्री में, लेकिन ये वीपीएन के थ्रू हमारे DC से कनेक्ट है, यानी DC वाले प्राइवेट नेटवर्क से हमारे ये कनेक्टेड है, क्योंकि वीपीएन सर्वर जो है उसके दो इंटरफेस हैं और इसने जब ताल्लुक वीपीएन से बना लिया तो DC का जो यूजर है मोहसिन वो यहां तक लॉगिन हो गया। जब ही तो हुआ। अभी क्या हुआ कि ये किसी दूसरी जगह पर लगा हुआ है, किसी रिमोट लोकेशन पर है और वीपीएन सर्वर के थ्रू हमने इसको हमारे अपने वाले DC पर, यानी जो पाकिस्तान के अंदर DC लगा है वहां से कनेक्टिविटी बरकरार करवा दी। अब इस वीपीएन को हम क्या करवाएंगे, वीपीएन के थ्रू इस क्लाइंट कंप्यूटर को हम DC ज्वाइन करवा रहे हैं। अगर मैं ओके करूंगा, यहां पर इसने ऑथेंटिकेशन पैनल पूछ लिया, यानी इसने DC तक ताल्लुक बना लिया। लेकिन मसला पता कब आता है, जब कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा। फॉर एग्जाम्पल देखें मैंने यहां पर क्या करा, एडमिनिस्ट्रेटर हम लॉग इन करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर से हमने लॉगिन करा W I N twenty twelve, मैंने कहा एडमिनिस्ट्रेटर है, domain ज्वाइन करवा रहे हैं, एंटर करते हैं। अगर इसने welcome screen दे दी तो एक प्रॉब्लम आपके जहनों में सवाल भी आना चाहिए ये कि अगर ये कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा तो वीपीएन का कनेक्शन तो टूट जाएगा, अगर ये कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा तो वीपीएन का कनेक्शन तो टूट जाएगा। मैंने रीस्टार्ट करा तो ये क्या होगा, domain तो ज्वाइन हो गया, लेकिन तब तक के लिए domain ज्वाइन हुआ जब तक ये कंप्यूटर ओपन था। अब अगर ये कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा तो, तो domain का हिस्सा है और domain और इसकी कनेक्टिविटी तो टूट जाएगी। तो इस सिचुएशन में जो अभी हमने तमाम सेटिंग्स अंजाम दी वो अब हमें हेल्प करेगी, मदद करेगी। कैसे, इस कंप्यूटर के रीस्टार्ट होने तक हम वेट करते हैं।
ऑलराइट सो गाइस, जब ये कंप्यूटर रीस्टार्ट हो गया तो आप देख सकते हैं हमसे क्या रिक्वायर्ड कर रहा है कि हमें लॉग ऑन करना है। तो हमने कीबोर्ड से कंट्रोल अल्ट्रा इंसर्ट करते हैं, वर्चुअल कंप्यूटर है तो हमारे पास तो यहाँ यूजर ही नहीं है क्योंकि ये तो वीपीएन कनेक्ट ही नहीं है। अगर हम यहाँ कोई इसे यूजर देंगे तो होगा क्या कि ये वहां कैसे ज्वाइन कराएगा, ये तो वीपीएन कनेक्ट ही नहीं है। तो जो हमने सेटिंग्स करी ना, तो देखें स्विच यूजर पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ, सॉरी यहाँ से हमने कंट्रोल अल्ट्रा इंसर्ट करा, यहाँ से तो लॉगिन का है ना, स्विच यूजर ये रहा। स्विच यूजर पे हमने जैसे क्लिक किया तो यहाँ अदर यूजर तो आ रहे हैं, लेकिन एक क्या आ रहा है, यहाँ पर एक नया ऑप्शन आ गया, नेटवर्क से लॉग ऑन करें। जो भी कॉन्फ़िगरेशन हमने वीपीएन को कॉन्फ़िगर जब यहाँ से ज्वाइन करवा रहे थे उससे पहले जो हमने वीपीएन की सेटिंग्स करी वो इसी वजह से करी कि हमारे पास जब लॉग ऑन स्क्रीन आए तो वो यहाँ से एक और ऑप्शन दे दे कि हम नेटवर्क से लॉग ऑन कर सके। हमने नेटवर्क पे क्लिक करा तो हादिस डॉट लोकल, क्योंकि domain हम वहां पहले बता चुके हैं तो यहाँ लिखा आ रहा है। हमने यहाँ यूजर का नाम बताया और उसका पासवर्ड बताना जस्ट, और इंटर करेंगे तो बेसिकली यहाँ पर वो कनेक्ट करेगा, वीपीएन से कनेक्ट कर रहा है। और जैसे वो कनेक्ट होगा welcome की स्क्रीन देके थोड़े देर से यहाँ पर हमारा डेस्कटॉप अपीयर कर देगा। अब वीपीएन जिस लोकेशन पर हो, आपका क्लाइंट कंप्यूटर रिमोट लोकेशन से अगर एस्टेब्लिश कर रहा है कनेक्शन, तो जस्ट उसके इंटरनेट के कनेक्शन के ऊपर आप उसे domain पर ज्वाइन रख सकते हैं। तो I hope बात आपको समझ आई हो। ये प्रैक्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट था। वीपीएन के थ्रू, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क के थ्रू क्लाइंट कंप्यूटर्स को domain तक रसाई हासिल कराना हमने इस प्रैक्टिकल में जान लिया। Welcome screen आने के बाद हमने कहाँ क्लिक करा, स्टार्ट पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से मोहसिन जो यूजर है वो लॉगिन है। और अगर हम कीबोर्ड से स्टार्ट पाउच ब्रेक का बटन दबाएं यानी कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज पर आए तो ये बता रहा है कि ये कौन से domain का हिस्सा है, हादिस डॉट लोकल का। इसके अलावा अगर हम यहाँ से राइट क्लिक करके अपने नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर पर आए, चेंज अडाप्टर सेटिंग्स करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा when sorry P P T P जो है, हमारा जो वीपीएन कनेक्शन है वो यहाँ ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड आया। तो जनाब आला, इसके अलावा जब ये क्लाइंट कंप्यूटर domain का हिस्सा बन गया तो DC से हम चाहे folder redirection करें, होम डायरेक्टरी लगाएं या कोई भी ग्रुप पॉलिसी से काम करें, वो मोहसिन यूजर तक इंप्लीमेंट यानी लागू हो जाएगी। तो जस्ट ये वीपीएन का कमाल है। वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क ने ऐसे अपने टनलिंग के थ्रू अपना प्राइवेट नेटवर्क कायम करा और वीपीएन एक स्ट्रॉन्ग और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली दुनिया में सर्विसेज बन गई है। तो वीपीएन सर्वर कैसे स्टैब्लिश हुआ माइक्रोसॉफ्ट का, ये हमने जाना। DC और क्लाइंट कंप्यूटर की ज्वाइनिंग हमने जानी। वीपीएन का टॉपिक यहीं वाइंड अप करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम W D S Windows deployment services का आगाज करते हैं। गाइस ख्याल रखिए, इसका प्रैक्टिकल करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फी अमान अल्लाह।